हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का online study series में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे संख्या पद्धति यानी कि number system. तो number system से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं हम सारे इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे, जो कि पॉलिटेक्निक एवं IRT entrance exam हो या NTPC, group D, SSC, railway, army, police, कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो, सबके लिए मैं क्वेश्चन कराने वाला हूं। ठीक है, तो चलिए हमारा पहला नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया होगा अब तक कि देख रहे हैं क्वेश्चन क्या है कि 1/1 into 2 plus 1/2 into 3 plus 1/3 into 4 plus dot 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 plus 1/n into n plus 1 का मान होगा। ठीक है, तो देख लीजिए क्वेश्चन जो है पॉलिटेक्निक 2011 में आया हुआ क्वेश्चन है। ठीक है, तो कॉम्पिटेटिव एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ट्रिपल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो चलिए हम इस क्वेश्चन को किस माध्यम से हल कर पाएंगे, आइए उसके बारे में जानते हैं। ठीक है, तो चलिए देखिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को करने का आसान तरीका क्या है। सबसे पहले हम यहाँ पे क्वेश्चन लिखेंगे। ठीक है, तो हमारा पहला नंबर जो क्वेश्चन है यहाँ पे लिखेंगे हमारा क्या है कि 1/1 इंटू 2, ठीक, प्लस में हमारा क्या है कि 1/2 इंटू 3, ठीक है, इतना है। फिर प्लस में हमारा कितना है कि 1/3 इंटू 4 है, प्लस में हमारा डॉट डॉट डॉट, फिर हमारा लास्ट में प्लस है 1/n into n plus 1, इतना क्वेश्चन दिया हुआ है। ठीक है, तो चलिए देखिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को करने के लिए सबसे पहले हम सोचेंगे क्या करेंगे। देख लीजिए कि यहाँ पे 1/1 इंटू 2 दिया है ना, इसको देखिए, इसको लिखने का हम तरीका अपनाएंगे। इसको आप क्या लिख सकते हैं, बस ये वाली लाइन अगर कंसेप्ट पकड़ लेंगे तो आपको आसानी से हल हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसके जगह पे मैं यहाँ पे देखिए क्या लिख रहा हूँ कि 1/1 माइनस 1/2 इतना लिख सकता हूँ या नहीं बताइए। इसका एलसीएम लेंगे तो 2 होगा, 2 में से 1 जाएगा तो 1/2 आ जाएगा। ठीक है, इतना आ जाएगा। ठीक है, चलिए फिर यहाँ पे इसके जगह पे 1/2 इंटू 3 के जगह पे 1/2 माइनस 1/3 मैं लिख सकता हूँ। ठीक है, इसी तरह इसके जगह पे 1/3 माइनस 1/4 लिख सकता हूँ। ठीक है, इसी तरह लास्ट में हम क्या लिख सकते हैं कि प्लस है तो प्लस, यहाँ पे प्लस है तो प्लस 1/n minus 1/n plus 1 यहाँ पे लिख सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए फ्रेंड्स, जो एडिशन जो होता है, एड का नियम जो होता है, अगर यहाँ पे माइनस है, अगर यहाँ पे प्लस है, जो ब्रैकेट हटाएंगे तो हमारा पूरा टर्म कैंसिल होकर यहाँ तक कैंसिल हो जाएगा। लास्ट में बचेगा 1/1 माइनस 1/n minus 1 बचेगा इतना। ठीक है, मात्र दो लाइन में ये क्वेश्चन होगा। ठीक, देख लीजिए कि 1/1 माइनस 1/n plus 1, अगर इसी का एलसीएम लेंगे तो n plus 1 ऊपर जाएगा, अब प्लस 1 से माइनस 1 कैंसिल होकर कितना आ जाएगा हमारा, कितना आ जाएगा आंसर कि n/n plus 1, यानी कि option number B is correct answer हो जाएगा। ठीक है, तो हमारा इतना ही आंसर होगा। ठीक है, तो चलिए हमारा अगला नंबर क्वेश्चन, अगले नंबर क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे। तो अगला नंबर क्वेश्चन आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि अगला नंबर क्वेश्चन क्या है, यानी कि दूसरा नंबर क्वेश्चन। दूसरा नंबर क्वेश्चन ये है कि जब किसी संख्या को 56 से भाग देते हैं तो शेष 29 बचता है, ठीक है। यदि इसी संख्या को 8 से भाग दे तो शेष कितना बचेगा, ये भी क्वेश्चन देख लीजिए, पॉलिटेक्निक 2007 में आया हुआ है और ये भी क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है जो कि अन्य कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, ठीक है। तो क्वेश्चन को हल करने का देखिए मुद्दा समझिए किस माध्यम से आप हल कर पाएंगे। तो कोई भी संख्या है, मान लीजिए एक संख्या है, ठीक है, इसमें आप 56 से भाग कर रहे हैं तो 29 शेष बच रहा है। तो मान लीजिए मैं इसको लिखने का तरीका मैं बता दे रहा हूँ, जिसे मान लीजिए कोई संख्या होगी, ठीक है, तो मैं संख्या को मैं उसी को मैं मान लीजिए 56 आप प्लस में अगर 29 ले रहा हूँ तो इन दोनों को अगर देखिए संख्या लिखने का एक तरीका होता है कि 56 इंटू वाई प्लस 29 आप लिख सकते हैं, लेकिन मैं y की जगह पे 1 ले रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे इसका जो मल्टीप्लिकेशन जो मैं ले रहा हूँ 1 ले रहा हूँ, तो इसका यानी 56 प्लस 29, ठीक है। अगर 56 प्लस 29 को अगर 56 से भाग करेंगे तो 29 ही शेष बचेगा, ठीक है, समझने वाली बात है, ठीक है। 56 प्लस 29 यानी कितना हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, ये 5 हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा कि 5 2 7 यानी कि 7 यानी 85। अगर 85 में भी आप 56 से भाग करेंगे तो 29 शेष बचेगा, लेकिन इसी संख्या को 8 से भाग देने पर यानी 85 को अगर 8 से भाग देंगे, 85 को अगर 8 से भाग देंगे तो कितना शेष बचेगा, तो जाहिर सी बात है कितना बचेगा, 5 शेष बचेगा, ठीक है, यानी कि 5 शेष बचेगा, ठीक है। अगर भाग करेंगे तो ये 10 बार में जाएगा तो ये हमारा 5 शेष बच जाएगा, ठीक है। तो देखिए बिना मैं कलम उठाए ही इसको हल कर सकता था, लेकिन मैं आपको समझाने के लिए इतना मतलब कि टर्मिनोलॉजी किया गया है, ठीक है। तो option number B is correct answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए हमारा अगला नंबर क्वेश्चन यानी कि तीसरा नंबर क्वेश्चन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे क्वेश्चन क्या है कि 1 square plus 2 square plus 3 square plus dot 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 x square is equal to x bracket में x plus 1 bracket में 2x plus 1 अपन 6 हो तो देखिए मान बताना हमको 1 square plus 3 square plus 5 square plus dot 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 19 square, ठीक है, इसका वैल्यू हमको बताना है, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन को, ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको समझ में आ गया होगा कि कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन हमारा दिया हुआ है कि 1 स्क्वायर प्लस में 2 square plus 3 square plus dot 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 x square दिया गया है, ठीक है, यहाँ पे प्लस है, इसके जगह पे आप कितना लिखेंगे x into x plus 1, फिर ब्रैकेट में लिखेंगे 2x plus 1 अपान में 6 लिखेंगे, ठीक है। जबकि हमको मान कितना बताना है, मान बताना है कि 1 square plus 3 square plus 5 square का मान बताना है, ठीक है, इतना का मान बताना है, ठीक है। तो चलिए देखिए फ्रेंड्स मैं इसको लिखने का तरीका बता रहा हूँ। देखिए इसके जगह पे मैं सीधे सीधे यहाँ पे 19x का दिया है तो मैं 19 में पूरा लिख दे रहा हूँ। तो देखिए 1 स्क्वायर प्लस में 2 स्क्वायर प्लस में 3 स्क्वायर प्लस डॉट डॉट डॉट, यहाँ पे सीधे सीधे मैं प्लस में 19 का स्क्वायर कर रहा हूँ, ठीक है, एक ब्रैकेट में, ठीक।
लेकिन हमको तो बताना इसका मान कि 1 स्क्वायर प्लस 3 स्क्वायर प्लस 5 स्क्वायर, यानी 4 स्क्वायर भी यहाँ पे नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, इसमें से माइनस कर दूंगा कितना कि 2 square plus 4 square plus 6 square plus last में 18 स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस कर दूंगा, यानी कि 2 स्क्वायर प्लस में 4 स्क्वायर प्लस में 6 square plus dot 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 last में 18 स्क्वायर में माइनस कर दूंगा, ठीक है। इतना इतना मैं माइनस कर दूंगा, ठीक है। चलिए, जब इतना अगर माइनस कर दूंगा तो अब यहाँ पे कौन सा टर्म आएगा, आप देख सकते हैं कि इसके आगे कौन सा टर्म आएगा, ठीक है। चलिए तो देखिए फ्रेंड्स, इसके जगह पे आप कितना लिख सकते हैं, इसके अकॉर्डिंग लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे x के जगह पे 19 है, तो 19 यहाँ पे लिख सकते हैं 19 इंटू 19 प्लस 1 कितना हो जाएगा 20, 20 इंटू 19 यहाँ पे इंटू 2 प्लस 1 यानी कि कितना हो जाएगा 38 और प्लस 1 कितना हो जाएगा 39, ठीक है, 39 अपान में 6, ठीक है। बस आपको समझना है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। माइनस है तो माइनस यहाँ पे। अब देखिए फ्रेंड्स, इसको आप किस माध्यम से हल कर पाएंगे, इसको देखिए यहाँ से हम क्या करेंगे कि यहाँ पे 2 का स्क्वायर का जो है यहाँ पे कॉमन ले लीजिए। जब 2 का स्क्वायर जब कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पे बचे कितना, यहाँ पे 4 बचेगा, ठीक है। 2 का स्क्वायर 4 होता है, यहाँ पे देख लीजिए 1 बचेगा, फिर यहाँ पे 2 बचेगा, यहाँ पे देख लीजिए 2 का स्क्वायर बचेगा, ठीक है, और यहाँ पे कितना बचेगा 3 का स्क्वायर बचेगा, ठीक है। इसी तरह डॉट डॉट लास्ट में कितना बचेगा 9 का स्क्वायर बच जाएगा, ठीक है। तो ये भी इसी फार्मूला पे क्या बन रहा है, बेसिस पे बन जा रहा है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे 19 इंटू 20 इंटू कितना हो जाएगा 39 अपान में 6 माइनस यहाँ पे देख लीजिए कि 4 इंटू इसके जगह पे देख लीजिए ये वाला पूरे टर्म हमारे फार्मूला पे बेसिस बन जा रहा है, तो इसके जगह पे लिखेंगे x into x plus 1 into 2x plus 1 upon 6, तो x के जगह पे कितना है 9, तो 9 इंटू 9 प्लस 1 कितना हो जाएगा 10 इंटू 9 इंटू 2 प्लस 1 कितना हो जाएगा 19 अपान में 6, ठीक। अगर आप इस दोनों को आप हल कर पाएंगे, हल करेंगे, मैं यहाँ पे कैलकुलेशन नहीं करके दिखा सकता हूँ, ठीक है। जब हल करेंगे तो इसका कैलकुलेशन कितना आएगा 2400 कितना आएगा 70 माइनस इसका कैलकुलेशन कितना आएगा 1140, 1140 आएगा, तो इसका वैल्यू कितना आ जाएगा 1300, यानी कि ऑप्शन नंबर 1330 आएगा, ठीक है। तो option number A is correct answer हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अगला नंबर क्वेश्चन क्या है, अगला नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला नंबर आइए क्वेश्चन हम हल करेंगे। चलिए तो अगला नंबर आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, यानी कि चौथा नंबर क्वेश्चन, ठीक है। इस वीडियो का चौथा नंबर क्वेश्चन क्या है, तो इस वीडियो का चौथा नंबर क्वेश्चन देखिए, गुणनफल 2153 का पावर जो है 167 का इकाई का अंक। देखिए जो इकाई का अंक वाला क्वेश्चन हर कंपटीशन में पूछा जाता है, आप अगर एग्जाम दिए होंगे तो आपको पता होगा कि इकाई के अंक वाले क्वेश्चन हमेशा हर एग्जाम में आते हैं। तो 2153 का पावर है कितना, 167। इसका इकाई का अंक बताना है, ठीक है। तो इकाई का अंक बताने के लिए देखिए मैं बहुत आसान ट्रिक बता रहा हूँ, आप उसके माध्यम से हल कर पाएंगे। सबसे पहले क्या करते हैं, अगर किसी भी संख्या का अगर पावर अगर 4 से अगर डिवाइड कर पाएंगे तो वही संख्या सेम आ जाती है, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि 2 का पावर 4 है तो 2 का पावर में 4 में अगर 4 से डिवाइड करेंगे तो 2 ही आएगा, ठीक है। तो इसी तरह आप इसको हल करके भी देख सकते हैं, ठीक है। अगर 2 का पावर 4 करेंगे तो लास्ट में 2 आएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे 167 में हम 4 से डिवाइड करेंगे तो कितना बार में जाएगा, यहाँ पे कितना बार में जाएगा, ये तो 4 से कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे बच जाएगा 3, यानी कि इसका पावर जो यानी कि 2153 का पावर हमको यहाँ पे 3 मिल रहा है, यहाँ पे 3 मिल रहा है, तो 3 का पावर 3 बार करेंगे तो 3 का पावर 3 बार करेंगे तो कितना आ जाएगा 27। तो लास्ट में कौन सा अंक इकाई का अंक बचेगा, तो लास्ट में जो इकाई का अंक बचेगा वो 7 बचेगा, यानी कि option number B is correct answer हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अगला नंबर क्वेश्चन क्या है, तो चलिए अगला नंबर क्वेश्चन की हम बात कर रहे हैं, तो यानी कि पांचवा नंबर क्वेश्चन। पांचवा नंबर क्वेश्चन आप देख पा रहे हो अपने स्क्रीन पे कि दो संख्याओं का अंतर 5 है, यानी कि दो संख्या मान लीजिए कि एक्स और वाई, तो एक्स और वाई का अंतर कितना है 5 है, ठीक है। और उनका गुणनफल दिया हुआ है यानी कि एक्स वाई, यानी कि गुणनफल दिया हुआ है कितना 13, तो ठीक है, उनका योग बताना है, यानी कि एक्स प्लस वाई का मान बताना है, ठीक है। तो आप एक मतलब कि एक ट्रिक जानते होंगे, आप कक्षा 7 से आपको पढ़ाया जाता होगा कि एक फार्मूला दिया गया है कि एक्स स्क्वायर प्लस में यानी कि किसका मान बताना है आपको कि वर्गों का योगफल बताना है ना, तो वर्गों का योगफल मतलब कि एक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर का, यानी कि x square plus y square equal to जानते होंगे कि एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर माइनस में 2xy, ठीक है। इतना आप जानते होंगे, ठीक है, इतना आपको दिया गया होगा, ठीक है। चलिए तो देख लीजिए कि x square plus y square का जो वैल्यू होता है x minus, यहाँ पे अगर माइनस रहेगा तो यहाँ पे कितना हो जाएगा प्लस हो जाएगा, ठीक है। यही आपको चीज़ एक समझनी होती है, ठीक है। ये है 2xy, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए कि x minus Y का मान कितना है 5, तो इसका वर्ग करेंगे तो कितना हो जाएगा 25, तो 25 प्लस में कितना हो जाएगा 2xy, यानी 2xy का मान कितना है 13, तो 13 दूना कितना हो जाएगा 26। अगर इसको आप मतलब ऐड कर देंगे तो कितना मान आ जाएगा 51, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है फ्रेंड्स, आप देख के बता सकते हैं कि option number C is correct answer है। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अगला नंबर क्वेश्चन बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ठीक है, लेकिन हर एग्जाम में पूछा जाता है। यानी कि छठवां नंबर क्वेश्चन क्या है कि किसी दो अंकों की संख्या के अंकों का योग 10 है, यदि संख्या में से 18 घटा दिया जाए तो संख्या की इकाई तथा दहाई के अंक उलट जाते हैं, तो संख्या संभव है, ठीक है। तो चलिए देख लीजिए कि x plus Y यानी कि दो संख्या अंकों का योग कितना है 10, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स हम संख्या मानेंगे कौन सा, तो संख्या मानने का तरीका है कि 10x plus Y आप मान सकते हैं, ठीक है। ये आप संख्या मानिए, ठीक है। चलिए ये आप संख्या मान लिए और अंकों का योग दिया है कितना 10, ठीक है। लेकिन एक बात बोला जा रहा है कि संख्या में से अगर 18 घटाएंगे यानी कि 10x plus Y में से अगर आप 18 घटाएंगे तो इसका जो मान कितना है, मतलब कि इसका अंकों का योग, मतलब अंकों का स्थान कितना चेंज हो जा रहा है, ठीक है। यानी कि जो इकाई के अंक पे है वो दाएं के स्थान पे और जो दहाई के अंक पे है वो इकाई के स्थान पे आ जा रहा है, यानी कि 10y plus x आ जा रहा है, ठीक है। तो चलिए अगर आप इसको चर और चर को एक साथ करेंगे तो इसका जो मान आएगा यहाँ पे, अगर x इधर लाएंगे तो कितना आ जाएगा 9x minus में 9y is equal to कितना आ जाएगा 18। तो यहाँ पे x minus y is equal to कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा कि 2 आ जाएगा, ठीक है। X minus y equal to 2 और x plus y is equal to 10, ठीक है। अगर दोनों को ऐड करेंगे तो यहाँ से देख लीजिए, ऐड करेंगे तो यहाँ पे x का वैल्यू कितना आ जाएगा 6 आ जाएगा, ठीक है। X का वैल्यू कितना आ जाएगा यहाँ पे, कितना आ जाएगा 6 आ जाएगा, ठीक है। इसी तरह y का वैल्यू कितना आ जाएगा, x का वैल्यू 6 तो y का वैल्यू कितना आ जाएगा, y का वैल्यू आप यहाँ से निकाल सकते हैं। अगर किसी में मान लीजिए इसमें रखेंगे तो y का वैल्यू कितना आ जाएगा, y का वैल्यू आ जाएगा कितना 4 आ जाएगा, ठीक है। Y का वैल्यू 4 आ जाएगा, ठीक है। चलिए तो y का वैल्यू 4 आ जाएगा, तो आप संख्या पूछ रहे हैं तो संख्या इसमें मान रख दीजिए, यानी कि 10 इंटू कितना, x का वैल्यू 6 प्लस में 4 यानी कि 10 6 60 प्लस 4 यानी कि 64 आ जाएगा, ठीक है। यानी कि option number A is correct answer. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, ठीक है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। Thanks for watching this video.